Welcome to Tez Education. इस वीडियो में हम पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। ये सभी प्रश्न पिछली टेट परीक्षा में पूछे गए हैं। काफ़ी मुश्किल प्रश्न है, काफ़ी कठिन स्तर है इनका, लेकिन आपको अगर सफलता पानी है तो इन प्रश्नों में आपको दिमाग लगाना होगा और अधिक से अधिक आपको स्कोर करना होगा। बाद में बताएं आपका स्कोर क्या रहा। पच्चीस में से अगर आप बीस नंबर भी सही से कर पाते हो, बीस प्रश्न भी सही से कर पाते हो, तब आप अच्छा स्कोर कर रहे हो। आइए शुरू करते हैं पिछली परीक्षा में पूछे गए प्रश्न पूरे। अगला पहला प्रश्न है कि एक दिग भ्रमित किशोर का पथ प्रदर्शन किया जाता है कैसे? एक दिग भ्रमित किशोर का पथ प्रदर्शन कैसे किया जा सकता है? अगर आपको समय कम पड़े तब आप वीडियो को रोकें और आंसर कमेंट करें। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए कि उसके अच्छे व्यवहार की प्रशंसा करके एक दिग भ्रमित किशोर का पथ प्रदर्शन किया जा सकता है। प्रश्न है कि नवीन ज्ञान तथा नवीन प्रतिक्रियाओं का अर्जन करने की प्रक्रिया अधिगम प्रक्रिया होती है, ये कथन किसने दिया है? तो यह कथन दिया है वुडवर्थ ने। ओके, अगला प्रश्न है कि वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? तो वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने की जिस भूमिका पर महत्वपूर्ण बल देते हैं वो है सामाजिक। ओके, सामाजिक भूमिका पर महत्वपूर्ण बल देते हैं वाइगोत्स्की। अगला प्रश्न है कि अधिगम का शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत किससे संबंधित है? तो अधिगम का शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत संबंधित है मित्रों पावलोव से। ओके, अगला प्रश्न है कि सीखने का क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो सीखने का क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत प्रतिपादित किया है पावलोव ने। ओके, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। ऊपर कौन सा था? शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। ओके, कौन सा? शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। ओके, और क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत दोनों किसने दिए हैं? पावलोव ने। ओके, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है कि पावलोव ने अधिगम का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया? तो पावलोव ने अधिगम का अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत प्रतिपादित किया। अगला प्रश्न है कि बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है, ये कैसे? डांट डपट कर, अनुबंधन के द्वारा, दोषारोपण द्वारा, इनमें से सभी के द्वारा। तो अनुबंधन के द्वारा बुरी आदतों को सुधारा जा सकता है। प्रश्न है कि डिसलेक्सिया मुख्य रूप से किसकी समस्या से संबंधित है? तो डिसलेक्सिया मुख्य रूप से पढ़ने की समस्या से संबंध रखता है। प्रश्न है कि बार बार दोहराने से अधिगम को बढ़ावा मिलता है, बार बार दोहराने से अधिगम को बढ़ावा मिलता है, यह किस इससे किस नियम की पुष्टि होती है? बार बार दोहराने से अधिगम को बढ़ावा मिलता है, इससे पुष्टि होती है अभ्यास के नियम की। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटे और कम निपुण प्रतियोगियों की मदद करते हैं, इससे क्या होता है? इससे गहन प्रतियोगिता होती है, या उच्च नैतिक विकास होता है, या समूह में द्वंद्व होता है, या फिर उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान विकसित होता है। तो इसका सही जवाब है कि सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटे और कम निपुण प्रतियोगियों की मदद करते हैं, तो इससे उच्च नैतिक विकास होता है। ओके, अगला प्रश्न है कि जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों के सीखने को बिल्कुल प्रभावित नहीं करता तो ये क्या कहलाता है? मित्रों, जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों के सीखने को बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करता है तो यह अधिगम का शून्य स्थानांतरण कहलाता है। ओके, अगला प्रश्न है कि मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो मनोविश्लेषणवादी सिद्धांत के प्रवर्तक हैं फ्रायड। प्रश्न है कि उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य साहचर्य स्थापित करने वाले प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो उद्दीपक अनुक्रिया के मध्य साहचर्य स्थापित करने वाले प्रक्रम को कहते हैं अधिगम। ओके, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि व्यवहारवादी विचारक कौन है? तो व्यवहारवादी विचारक हैं वाटसन। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब है। व्यवहारवादी विचारक कौन है? वाटसन। अगला प्रश्न है कि व्यवहारवाद के जन्मदाता कौन है? तो व्यवहारवाद के जन्मदाता हैं वाटसन। ओके, ऊपर ही हमने प्रश्न देखा व्यवहारवादी विचारक कौन है? वाटसन। तो व्यवहारवाद के जन्मदाता वाटसन। अगला प्रश्न है, सीखने की प्रथम अवस्था में सीखने की गति कैसी होती है? तो सीखने की प्रथम अवस्था में सीखने की गति धीमी होती है। प्रश्न है, अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन होना ही अधिगम है। क्या अनुभव के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन होना ही अधिगम है या सीखना है? अधिगम की ये परिभाषा किसने दी है? तो अधिगम की यह परिभाषा गेट्स व अन्य मनोवैज्ञानिकों ने दी है। प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कारक प्रशिक्षण या अधिगम के हस्तांतरण में मदद नहीं करता है? प्रशिक्षण या अधिगम के हस्तांतरण में मदद नहीं करता है थकान या थकावट। प्रश्न है, कि जिस प्रक्रिया में व्यक्ति मानव कल्याण के लिए परस्पर निर्भर रहकर व्यवहार करना सीखता है वह प्रक्रिया क्या है? तो वह प्रक्रिया है समाजीकरण। ओके, प्रश्न है कि स्थानांतरण एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान, प्रशिक्षण और आदतों का किसी दूसरी परिस्थिति में स्थानांतरण किए जाने की चर्चा करता है। अधिगम के स्थानांतरण के बारे में कथन किससे संबंधित है? तो ये कथन संबंधित है सोरेनसन से। ऑप्शन सी इसका सही जवाब। अगला प्रश्न है कि प्याजे के अनुसार संज्ञानात्मक Bal_Vikas की कितनी अवस्थाएं हैं? तो प्याजे के अनुसार संज्ञानात्मक Bal_Vikas की चार अवस्थाएं हैं। प्रश्न है कि पावलोव के अनुबंधन प्रयोग में केवल ध्वनि के उपस्थित करने पर होने वाली अनुक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस अनुक्रिया को कहते हैं अनुबंधित अनुक्रिया। प्रश्न है कि थॉर्नडाइक के प्रभाव का नियम का शैक्षणिक महत्व नहीं है किस पर? तो इसका शैक्षणिक महत्व नहीं है स्मरण शक्ति में कमी। प्रश्न है कि अधिगम से संबंधित मनोविज्ञान की विचारधाराओं एवं उनके तर्क प्रतिपादित के जोड़े यहाँ दिए गए हैं, इंगित कीजिए कि कौन सा जोड़ा सही मिलान का नहीं है। तो आपको गलत जोड़ा देखना है, तो इसका सही जवाब होना है। अब वीडियो को पॉज करके इसका आंसर कमेंट करें, मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। इसका सही जोड़ा नहीं है, वो है ऑप्शन सी। ओके, अगला प्रश्न है, नीचे अधिगम के सिद्धांतों और उनके प्रतिपादकों के जोड़े दिए गए हैं। अब आपको फिर से वही बताना है जो जोड़ा यहाँ पर सही नहीं है। तो आप फिर से वीडियो को पॉज करके पूरे देखिएगा कौन सा सिद्धांत किसने दिया है, जो गलत है वो आपको आंसर देना है। मैं इसका आंसर बता रहा हूँ, इसका आंसर है ऑप्शन ए, ये यहाँ पर गलत दिया हुआ है। अगला प्रश्न है कि प्याजे के संज्ञानात्मक विकास के चरणों के अनुसार इंद्रिय गामक अवस्था किसके साथ संबंधित है? तो मित्रों इसका सही जवाब है कि इंद्रिय गामक अर्थात संवेदी प्रेरक अवस्था संबंधित है अनुकरण, स्मृति और मानसिक निरूपण से। ओके, ऑप्शन ए इसका सही जवाब। तो मित्रों इस वीडियो में हमने पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न देखे, आपके कितने प्रश्न गलत निकले, आपका स्कोर क्या रहा, कमेंट जरूर करें और अपना नाम और अपना जिला जरूर लिखें।